हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse, Madhyapradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, मध्यप्रदेश वीकली करंटअफेयर्स यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर का वीडियो आप तक लेकर आए हैं, जिसमें हम बात करेंगे 21 से 31 जुलाई 2020 के बारे में। दोस्तों, ये वीडियो आपके सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और ये वीडियो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। दोस्तों, इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, हाल ही में एचसीएल टेक्नोलॉजी की नई चेयरमैन कौन बनी है? जिसका सही ऑप्शन है रोशनी नाडार। एचसीएल टेक्नोलॉजी की नई चेयरमैन बनी है। दोस्तों, आपको बता दें, रोशनी नाडार वर्तमान में भारत की सबसे धनी महिला हैं। बात करते हैं एचसीएल टेक्नोलॉजी की, तो आपको बता दें इसकी स्थापना 1976 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नोएडा उत्तर प्रदेश में है और इसके जो फाउंडर थे वह शिव नाडार थे। तो इतना आपको एचसीएल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेल्सन मंडेला दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों 18 जुलाई को विश्व नेल्सन मंडेला दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, यूएन के द्वारा 2009 में इस दिवस की शुरुआत की गई थी। आपको बता दें, नेल्सन मंडेला साउथ अफ्रीका के राष्ट्रपति रह चुके हैं। इन्हें 1990 में भारत रत्न से भी सम्मानित किया जा चुका है। दोस्तों, ये एक मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोरंटो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए राजदूत के रूप में चुनी गई अभिनेत्री कौन है? तो प्रियंका चोपड़ा जोन्स टोरंटो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के लिए राजदूत के रूप में चुनी गई अभिनेत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय बैंक गवर्नरों की समिट की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो इसका सही ऑप्शन है सऊदी अरब। सऊदी अरब ने जी ट्वेंटी के वित्त मंत्रियों और केंद्रीय गवर्नरों की समिट की अध्यक्षता की है। दोस्तों, इसमें भारत की ओर से वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने हिस्सा लिया है। बात आई है सऊदी अरब की, तो आपको मैप में इसकी लोकेशन के बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है सऊदी अरब। सऊदी अरब का जो मोटो है वह भगवान की सेवा, कोई भगवान नहीं है, सिर्फ मोहम्मद ईश्वर के दूत हैं। यानी इंग्लिश में कहा जाए अगर तो there is no God but God, Mohammad is the messenger of God. यहाँ की राजधानी है रियाद और मुद्रा है सऊदी रियाल। राजा है सलमान और प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान। तो इतना आपको सऊदी अरब के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में सबसे अधिक पौधे तैयार करने का खिताब 2020 में किसे दिया गया है? तो सागर जिले को मध्यप्रदेश में सबसे ज्यादा पौधे तैयार करने का खिताब 2020 में दिया गया। बताइए सागर जिले की, तो आपको इसके बारे में बता दें दोस्तों, मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है सागर जिले की। इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में जानते हैं तो भारत का हृदय कहा जाता है सागर को। मध्यप्रदेश की प्रथम विश्वविद्यालय हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय सागर में ही बनाई गई है। सती प्रथा का प्रथम उल्लेख एरण में देखने को मिलता है।
नापतौल प्रशिक्षण संस्थान और स्टेनलेस स्टील कॉम्प्लेक्स सागर में ही स्थित है। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य जिसका नाम नौरादेही है, यह भी सागर में ही स्थित है। बीना तहसील में ऑयल रिफाइनरी लगाई गई है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट सागर जिले के बारे में थे, आपको याद रखना है, यहीं से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्रुव का हाल ही में परीक्षण हुआ, यह एक क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है यह एक एंटी टैंक मिसाइल है। दोस्तों इसका परीक्षण उड़ीसा के तट से किया गया है। आपको बता दें ये जो ध्रुव अस्त्र है या एंटी टैंक मिसाइल है, इसको हेलीकॉप्टर के द्वारा भी लॉन्च किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फोर्ब्स के अनुसार मुकेश अंबानी का अरबपतियों की लिस्ट में कौन सा स्थान है? तो फिफ्थ स्थान है मुकेश अंबानी का फोर्ब्स के अनुसार अरबपतियों की लिस्ट में। दोस्तों इससे पहले इनका स्थान सिक्स था, लेकिन अब हाल ही में जो रैंकिंग आई है उसमें ये पांचवें स्थान पर पहुंच गए हैं। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, फोर्ब्स की जो टॉप टेन की लिस्ट है उसमें एशिया के एकमात्र व्यक्ति मुकेश अंबानी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में नए ट्रांसपोर्ट कमिश्नर किसे नियुक्त किया गया है? जिसका सही ऑप्शन है मुकेश जैन। मुकेश जैन को मध्य प्रदेश में नया ट्रांसपोर्ट कमिश्नर नियुक्त किया गया है। दोस्तों ये उन्नीस सौ नवासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं। Next question, Madhya Pradesh police academy का संचालक हाल ही में किसे बनाया गया है? तो राजा बाबू सिंह को मध्य प्रदेश पुलिस एकेडमी का संचालक हाल ही में बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएई के पहले मार्स मिशन का नाम क्या है? तो दोस्तों यूएई के पहले मार्स मिशन का नाम होप है। आपको बता दें यूएई के कुछ इंपोर्टेंट और होप मिशन के बारे में, तो पहला है उपलब्धि हासिल करने वाला सातवां देश बन गया है, यानी यूएई मार्स पर पहुंचने वाला सातवां देश बन गया है। और अरब देशों की लिस्ट में देखा जाए तो यूएई पहले स्थान पर है, यानी यूएई अरब देशों में पहले स्थान पर है जिसने मार्स मिशन भेजा है। दोस्तों लॉन्च किया गया है जापान के तानेगाशिमा स्पेस सेंटर से। फरवरी 2021 तक मार्स की कक्षा में पहुंचेगा। दो साल तक यह चक्कर लगाएगा मार्स का, उसके बाद यह जानकारी देगा यूएई को। बात आई है यूएई की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये छोटा सा देश आप देख पा रहे होंगे, ये है यूएई। यूएई का फुल फॉर्म होता है यूनाइटेड अरब अमीरात। इसकी राजधानी अबू धाबी। यहाँ के राष्ट्रपति हैं खलीफा बिन जैद अल नाहयान और प्रधानमंत्री हैं मोहम्मद बिन रशीद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अतुल सिंह को हाल ही में कहाँ का एसपी बनाया गया है? तो इन्हें हाल ही में सागर का एसपी बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्वालियर जिले के नए एसपी का नाम क्या है? जिसका सही ऑप्शन है अमित सांघी। ग्वालियर के नए एसपी होंगे। आपको बता दें अमित सांघी इससे पहले सागर जिले के एसपी रह चुकी हैं। दोस्तों बात आई है ग्वालियर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट ऐसे ही बता दें मौखिक, क्योंकि दोस्तों इसकी स्लाइड में नहीं लगा पाया हूं। तो बात करते हैं ग्वालियर के इंपॉर्टेंट फैक्ट की। तो पहला है ग्वालियर को प्राचीन काल में गोपचाल के नाम से जाना जाता था। तानसेन की नगरी के नाम से भी ग्वालियर को जाना जाता है। तानसेन का मकबरा, सास बहू का मंदिर आपको ग्वालियर में ही देखने को मिलेगा। मध्य प्रदेश राजस्व मुख्यालय और महालेखाकार कार्यालय भी ग्वालियर में ही है। मोहम्मद गौस का मकबरा, रानी लक्ष्मीबाई की समाधि भी ग्वालियर में ही स्थित है। राजा मानसिंह तोमर संगीत और कला विश्वविद्यालय भी ग्वालियर जिले में ही बनाया गया है। एशिया का प्रथम शारीरिक प्रशिक्षण महाविद्यालय जिसे उन्नीस सौ सत्तावन में ग्वालियर में ही बनाया गया था। इसके अलावा दोस्तों ग्वालियर के किले को किलों का रत्न यानी जिब्राल्टर ऑफ फोर्ट कहा जाता है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे ग्वालियर के बारे में, आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूरी तरह से भारत में बने वेंटिलेटर का नाम क्या है? तो स्वास्थ्य वायु पूरी तरह से बना भारत का वेंटिलेटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईपीएल 13 2020 का आयोजन किस देश में किया जाएगा? तो यूएई में आईपीएल 13 का आयोजन 2020 में किया जाएगा। दोस्तों यह आयोजन 19 सितंबर से 8 नवंबर के बीच किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में एक दिवसीय आईसीसी वर्ल्ड कप का आयोजन किस वर्ष किया जाएगा? तो 2023 में आईसीसी वर्ल्ड कप एक दिवसीय का आयोजन भारत में किया जाएगा। दोस्तों आपको बता दें, पाकिस्तान सुपर लीग के कारण आईसीसी वर्ल्ड कप 2023 का नवंबर में शिफ्ट किया गया है। इससे पहले फरवरी मार्च में होना था, लेकिन पाकिस्तान में सुपर लीग के कारण यह जो है स्थगित किया गया है। बात आई है आईसीसी की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट इसके बारे में बता दें। आईसीसी का full form international cricket council होता है। इसका मोटो क्रिकेट फॉर गुड है। आईसीसी की स्थापना 15 जून 1909 में की गई थी। मुख्यालय दुबई यूएई में है। यहाँ के जो चेयरमैन हैं वह शशांक मनोहर हैं। तो इतना आपको आईसीसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीलट देव मंदिर में नागपंचमी पर मेला नहीं लगाया जाएगा, यह मंदिर कहाँ स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है बड़वानी जिले में यह मंदिर स्थित है। दोस्तों यहाँ पर नागपंचमी पर मेला लगाया जाता था, लेकिन इस बार कोविड नाइन्टीन के दौरान यह मेला नहीं लगाया जाएगा। बात आई है बड़वानी की, तो आपको कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट बता दें। मध्य प्रदेश चावल अनुसंधान केंद्र बड़वानी में ही स्थित है। बावन गजा तीर्थ स्थल भी यहीं पर स्थित है, जहां पर आदिनाथ की बावन गज की प्रतिमा लगाई गई है। स्वतंत्रता सेनानी भीमा नायक की जन्म स्थली भी बड़वानी जिला ही है। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट थे इसके बारे में आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोरोना के खिलाफ मानव शरीर में बनने वाली एंटीबॉडी का नाम क्या है? तो इसका सही ऑप्शन है एग्यूनोग्लोबुलिन एम और एग्यूनोग्लोबुलिन जी। ये दोनों एंटीबॉडी मानव शरीर में बनती हैं अगर किसी व्यक्ति को कोरोना हो जाता है। तो ये इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, आपको याद रखना है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 30 सेकंड के भीतर कोविड नाइन्टीन का परीक्षण विकसित करने साझेदार देश कौन सा बनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इजराइल। इजराइल को भारत के द्वारा इन दोनों की साझेदारी के साथ कोविड नाइन्टीन का परीक्षण मात्र 30 सेकंड के भीतर किया जाएगा। ऐसी तकनीक इजराइल और भारत दोनों मिलकर विकसित कर रहे हैं। बात आई है इजराइल की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें।
दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है छोटा सा देश इजराइल। इजराइल की राजधानी है जेरूसलम। यहाँ के राष्ट्रपति हैं राउवेन रिवलिन, प्रधानमंत्री हैं बेंजामिन नेतन्याहू और करेंसी है न्यू शेकेल। तो इतना आपको इजराइल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमल शंकर का निधन हुआ, ये कौन थी? तो ये कोरियोग्राफर थी। दोस्तों आपको बता दें 101 साल की उम्र में इनका हाल ही में निधन हुआ है। ये कोरियोग्राफर के साथ साथ नृत्यांगना थी। आपको बता दें वेस्ट बंगाल के द्वारा 2011 में इन्हें बंग विभूषण से भी सम्मानित किया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छियासी साल बाद म्यूजियम से मस्जिद बनी हागिया सोफिया इमारत किस देश में स्थित है? जिसका सही ऑप्शन है तुर्की या टर्की। यह जो मस्जिद है वह छियासी साल बाद म्यूजियम से मस्जिद में कन्वर्ट हुई है और इसका नाम है हागिया सोफिया मस्जिद। दोस्तों आपको बता दें यह पहले मस्जिद ही हुआ करती थी, लेकिन फिर इसे म्यूजियम बनाया गया और अब छियासी साल बाद म्यूजियम से फिर से इसे मस्जिद में कन्वर्ट किया गया है। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये देश है टर्की यानी तुर्की। यहाँ की राजधानी अंकारा, राष्ट्रपति हैं रेसेप ताइप अर्दोआन, यहाँ के उपराष्ट्रपति हैं फेट ओक्टे और यहाँ की जो मुद्रा है वह तुर्की लीरा है। तो आपको इतना टर्की या तुर्की के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री कोविड 19 के पॉजिटिव पाए गए हैं? तो ये हैं मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कोविड 19 के पॉजिटिव हाल ही में पाए गए हैं। दोस्तों बात आई है मध्य प्रदेश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। दोस्तों लोकेशन में आप देख पा रहे होंगे ये है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश का गठन 1 नवंबर 1956 में किया गया था। राजधानी है भोपाल। यहाँ के जो गवर्नर हैं वह लालजी टंडन थे, जिनका हाल ही में निधन हो गया है। उनकी जगह आनंदीबेन पटेल को वर्तमान राज्यपाल चुना गया है या प्रभार दिया गया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान है जो भाजपा से हैं। विधानमंडल में 230 सीटें हैं। राज्यसभा में कुल 11 सीटें हैं और लोकसभा की 29 यानी 29 सीट हैं मध्य प्रदेश में। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, आपको याद रखने हैं मध्य प्रदेश के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मध्य प्रदेश के गवर्नर का निधन हुआ, ये कौन थे? तो आपको पता होगा लालजी टंडन जो मध्य प्रदेश के गवर्नर थे, इनका हाल ही में निधन हुआ है। दोस्तों ये बहुत दुखद घटना है लालजी टंडन जी का निधन होना। आपको बता दें इस मध्य प्रदेश के गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार हाल ही में उत्तर प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल को दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश के किस मंदिर में अन्य राज्यों के श्रद्धालुओं के आने पर रोक लगाई गई है? तो महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन में अन्य राज्यों से आने वाले श्रद्धालुओं के लिए मंदिर में जाने पर रोक लगाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 26 जुलाई को। दोस्तों यहाँ पर गलत लग गया है टिक। प्रत्येक 26 जुलाई को कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। आपको बता दें 1999 में हमने पाकिस्तान पर विजय प्राप्त की थी और इसी के उपलक्ष्य में हमने कारगिल विजय दिवस मनाना शुरू किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिनोव इंटेल के अनुसार देश की कॉर्पोरेट जगत में महिलाओं की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत है? तो इसका सही ऑप्शन है थर्टी प्रतिशत, यानी तीस प्रतिशत हिस्सेदारी देश की कॉर्पोरेट जगत में महिलाओं की है। इससे पहले 2014 में जो रिपोर्ट आई थी उसमें बताया गया था कि महिलाओं की हिस्सेदारी 21 प्रतिशत यानी 21 प्रतिशत है, जो बढ़कर अब 2020 में 30 प्रतिशत हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में विद्यार्थियों को घर बैठकर परीक्षा देने की विशेष व्यवस्था की गई है? जिसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश राज्य में विद्यार्थियों को घर बैठकर परीक्षा देने की विशेष व्यवस्था मध्यप्रदेश सरकार के द्वारा की गई है। दोस्तों, आप घर बैठे परीक्षा के अलावा डिग्री भी प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की रिलायंस इंडस्ट्रीज दुनिया की कौन सी नंबर की ऊर्जा कंपनी बन गई है? जिसका सही ऑप्शन है दूसरे नंबर की ऊर्जा कंपनी रिलायंस इंडस्ट्रीज बन गई है। आपको बता दें, इससे पहले जो पहले स्थान पर है वह है सऊदी अरब की अरामको कंपनी है जो पहले स्थान पर है। इसके बाद भारत की रिलायंस इंडस्ट्रीज दुनिया की दूसरे नंबर की ऊर्जा कंपनी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में रुक जाना नहीं योजना की शुरुआत फिर से की गई है? जिसका सही ऑप्शन है हमारे मध्यप्रदेश में। मध्यप्रदेश में रुक जाना नहीं योजना की शुरुआत फिर से की गई है। दोस्तों, आपको बता दें यह योजना पहले भी लागू हो चुकी है। जो ट्वेल्थ या टेंथ के बाद जिन बच्चों का रिजल्ट आता है उन्हें यह योजना शुरू की जाती है। इसके द्वारा बच्चे फिर से एग्जाम दे सकते हैं। तो ये योजना बहुत अच्छी है जो मध्यप्रदेश में लागू की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंशन सेवा पोर्टल किस बैंक के द्वारा लॉन्च किया गया है? तो यह है एसबीआई बैंक के द्वारा पेंशन सेवा पोर्टल लॉन्च किया गया है। दोस्तों, आप इस पेंशन सेवा पोर्टल के द्वारा अपनी जानकारी भर सकते हैं और इसके द्वारा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। बात आई है एसबीआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें, एसबीआई का full form State Bank of India होता है। इसे पहले इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जानते थे। इसका नया नाम 1 जुलाई 1955 को रखा गया। हेडक्वार्टर मुंबई में है और एसबीआई के चेयरमैन है रजनीश कुमार। तो इतना आपको एसबीआई बैंक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पहले वर्ल्ड कप सुपर लीग की शुरुआत में आयरलैंड और किस देश के बीच मुकाबला खेला जाएगा? जिसका सही ऑप्शन है इंग्लैंड। इंग्लैंड और आयरलैंड के बीच पहले वर्ल्ड कप सुपर लीग का मुकाबला खेला जाएगा। दोस्तों, आपको बता दें जो आईसीसी वर्ल्ड कप जो आईसीसी वर्ल्ड कप है वह 2023 में भारत में खेला जाएगा। पहली बार सिर्फ भारत में आयोजन होगा। इससे पहले 2011 और 1996 में भी आईसीसी वर्ल्ड कप की शुरुआत की जा चुकी है। दोस्तों, ये जो सुपर लीग हो रही है इसमें कुल जो 13 टीमें हिस्सा लेंगी। इसके अलावा हर टीम को 8-8 सीरीज खेलनी होंगी और हर मैच जीतने पर एक टीम को 10 पॉइंट दिए जाएंगे। तो ये कुछ इस सुपर लीग के बारे में बताया गया है जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। बात आई है इंग्लैंड की, तो आपको इंग्लैंड की बजाय यूके के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बताते हैं।
क्योंकि यूके और इंग्लैंड एक ही जगह है तो आपको यूके के बारे में बताते हैं। यहाँ की राजधानी लंदन है, जो यहाँ की सम्राट है वह एलिजाबेथ द्वितीय है, प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन है और यहाँ की जो मुद्रा है वह पाउंड स्टर्लिंग है। तो आपको इतना यूके के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में चीन के कितने मोबाइल ऐप्स पर बैन किया गया है? तो सैंतालीस मोबाइल ऐप्स पर हाल ही में फिर से बैन लगाया गया है। इससे पहले उनसठ मोबाइल ऐप पर बैन लगाया जा चुका है और अब सैंतालीस मोबाइल ऐप पर भी बैन लगाया जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश में सबसे ज्यादा बाघ वाला राज्य कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है मध्यप्रदेश। मध्यप्रदेश देश में सबसे ज्यादा बाघों वाला राज्य है। दोस्तों मध्यप्रदेश में अगर बात की जाए जो बाघों की संख्या की, तो सबसे ज्यादा संख्या 526 मध्यप्रदेश में है और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में 124 संख्या है बाघों की, जो मध्यप्रदेश में सबसे ज्यादा है। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको बता दें, विश्व बाघ दिवस 29 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्ट्रीट वेंडर योजना क्रियान्वयन में पहला राज्य कौन सा है? तो हमारा मध्यप्रदेश प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्ट्रीट वेंडर योजना में पहले स्थान पर है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की 21 से 31 जुलाई 2020 के करंट अफेयर के बारे में। अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ और हमारे चैनल स्टडी यूनिवर्स को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों एक और इन्फॉर्मेशन आपको बता दें, मध्यप्रदेश में जेल प्रहरी की रिक्वायरमेंट हाल ही में ओपन हुई है, तो आप पीईबी की साइट से जाकर इसको फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमसे जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक दिए गए हैं, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम आदि के, तो वहां से जुड़ के आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए है तो टेलीग्राम पर जाकर ग्रुप सर्च कर सकते हैं जिसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।